Hi hello friend, welcome back to my channel Tanvi kitchen channel में आप सभी का मोस्ट वेलकम है। तो आज हम लेके आए हैं बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता और जो भी रात में बच जाने वाले चावल से बनाएंगे। तो ये देख सकते हो, ये मेरे पास करीबन एक कटोरी चावल रात के बचे हुए थे, तो मैंने सोचा कि इसका नाश्ता बनाया जाए बहुत ही टेस्टी सा। तो मैं आपके साथ ये बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता शेयर कर रही हूँ और ये इतना अच्छा है कि आप इसको सुबह सुबह मॉर्निंग में बना सकते हो, बच्चों को टिफ़िन में भी डाल के भेज सकते हो। इतना टेस्टी ये नाश्ता बनता है। तो मैंने एक जार लिया है और उसमें मैंने डाल दिया है ये चावल। तो चावल में मैंने थोड़ा सा पानी डाला है, ज़्यादा नहीं डालना है। और एक हरी मिर्च डाली है और अदरक के दो टुकड़े डाले हैं मैंने छोटे छोटे। तो अब थोड़ा सा और पानी डाल दूंगी क्योंकि वो कम लग रहा था मैंने। तो करीबन दो चम्मच के लगभग आपको पानी डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। और इसको देखिए पीस लेना है, इस तरह का पीस जाना चाहिए, बिल्कुल भी इसमें अदरक और मिर्च बिल्कुल दिखाई नहीं दे रही, बिल्कुल पीस चुके हैं साथ साथ। तो अब हम एक बाउल लेंगे और इसमें इस इसको निकाल लेंगे। तो इसका नाश्ता है बहुत ही जल्दी बन भी जाता है झटपट से और बहुत ही टेस्टी बनता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि आप इसको बच्चों को टिफ़िन में भी डाल के भेज सकते हो। तो अब ये देखिए मैंने इसमें अब डाल रही हूँ सूजी। तो सूजी मैंने करीबन इसमें एक कटोरी ली है, आपको कितना बनाना है उसके अकॉर्डिंग लीजिएगा। एक कटोरी चावल थे और एक कटोरी मैंने सूजी ली है। तो ये कितने मेंबर के लिए बना रहे हैं, करीबन दो से तीन मेंबर के लिए इतना नाश्ता काफ़ी रहेगा। यदि आपको ज़्यादा बनाना हो तो उसके अकॉर्डिंग देख के बना लीजिएगा, आप मात्रा बढ़ा सकते हो। तो मैंने इसमें एक कटोरी डाल दे रही हूँ पानी, बस एक कटोरी जिस जिससे मैंने सूजी ली थी उसी से ही मैं एक कटोरी पानी डाल दे रही हूँ और इतना ही बहुत है। अभी तो एक कटोरी डलेगा, बाद में देख लेंगे कितना डालना है कितना नहीं डालना है। अब इसको रेस्ट के लिए छोड़ेंगे जब भी ये सूजी फूलेगी, इसलिए एक कटोरी डालना है इसमें। अब ये मैंने क्या करना है, इसको अब रेस्ट के लिए छोड़ेंगे और इसको करीबन 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट के लिए हम इसको रख देंगे। 10 से 15 मिनट हो गए हैं। अब इसको हम देखते हैं कि कितना थिक हुआ है, किसमें और पानी डालने की ज़रूरत है कि नहीं है। तो देखिए थोड़ा बहुत ये थिक हो गया है क्योंकि जो चावल थे वो भी गीले थे पहले के, तो इसमें ज़्यादा पानी की हमें बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, तो हमें बिल्कुल इसमें पानी नहीं डालना है, ऐसा ही बैटर होना चाहिए। अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ चिली फ्लेक्स। तो चिली फ्लेक्स हो तो डालिए, नहीं कोई ज़रूरी नहीं है। आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हो। और ये मैंने दी है एक लाल मिर्च छोटे छोटे टुकड़ों में करके डाल दी है। और ये मैंने थोड़े छोटे साइज़ का मैंने डाले अनियन, छोटे छोटे पीसेज करके डालने हैं, मोटे साइज़ के नहीं डालने हैं। और यदि आप चाहो तो और भी कोई वेजिटेबल्स इसमें ऐड कर सकते हो। अब इसमें मैंने डाल दिया है नमक। नमक अपने स्वाद के अकॉर्डिंग रखिएगा। मैंने करीबन आधा चम्मच इसमें नमक ऐड किया है। तो इसको अब एक साइड रख लेंगे। और अब हम क्या करने वाले हैं, ये देखिए तड़का तड़का पैन लिया है, तो इसमें मैंने डाला है ऑयल। ऑयल मैंने डाला ऑलिव ऑयल, आप कौन सा भी ऑयल ले सकते हो। और इसमें मैं लगा रही हूँ तड़का, तो इसमें मैंने डाल दी है राई। थोड़ा सा गर्म हो जाने पे चटकने पर राई डाल देना है और ये कड़ी पत्ते डाल देना है।
और थोड़ी सी एक पिंच हम डालेंगे इसमें हींग। तो ये तड़का तैयार हो गया है और इस तड़के को इस बैटर में हम डाल देंगे। तो इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो तड़का ज़रूर लगाएगा तो बहुत ही अच्छा आपका नाश्ता बनेगा, बहुत टेस्टी बनने वाला है। तो ये इसमें हमने तड़का लगा दिया है। अब हम क्या करेंगे, एक लेंगे अप्पे पैन। तो यदि आपके पास अप्पे पैन हो तो बनाइए, यदि अप्पे पैन ना हो तो आप सोच रहे होंगे अप्पे पैन हमारे पास तो है ही नहीं, तो हम क्या करें। यदि आपके पास अप्पे पैन ना हो तो आप इसको चीले के रूप में भी बना सकते हो, तवे पे चीला बना के, और उसका भी बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनता है। चीले के रूप में बना लीजिए, अप्पे बना लीजिए, जो आपका मन करे वो बना सकते हो। तो मैं इसके अप्पे बना रही हूँ, आपके पास अप्पे पैन ना हो तो आप चीले बना सकते हो। तो लास्ट में ही डालना है इसमें मीठा सोडा डालूँ तो सबसे लास्ट में जब हम बनाने वाले हों जब भी इसमें मीठा सोडा डालें। और थोड़ा सा हल्का सा मैंने इस पर पानी डाला है कि एक्टिवेट हो जाए मीठा सोडा। तो ये डाल बनाने से पहले ही इसमें मीठा सोडा डालना है, पहले डाल के इसमें नहीं रखना है। तो ये देखिए ये मैंने ले लिया है अप्पे पैन। अप्पे पैन मैंने गैस पर रख दिया था पहले जब मैंने लगा के ऑयल, और अब मैं इसमें गर्म होने के बाद मैं इसमें डाल दे रही हूँ, ये डाल दे रही हूँ बैटर को। तो बिल्कुल फुल करके अच्छे से डालिएगा क्योंकि जब ये अच्छे बनेंगे फूले फूले हमारे ये दिखेंगे। तो मैंने इसमें अच्छे से बैटर भर दिया है। अब इसको पकने देंगे स्लो टू मीडियम गैस पे। तो ये देखिए एक साइड से पक चुके हैं, तो इसका पता हमें कैसे चलेगा कि थोड़े थोड़े किनारों पे अलग से ही कलर सर चेंज हो जाएगा। और फिर इस पे ऑयल छिड़केंगे, ऑयल लगाएंगे थोड़ा थोड़ा। मैं ब्रश से लगा रही हूँ, आप चम्मच की सहायता से लगा सकते हो। फिर इस पर इसको पलट देंगे, ऑयल लगा के पलटेंगे तो दू-, दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक जाए, क्रिस्पी हो जाए, इसलिए हम ऑयल लगाएँ इसको। और इसको पलटते टाइम हमें ध्यान रखना है क्योंकि एक साइड से तो ये क्रिस्पी हो जाते हैं, दूसरी साइड बिल्कुल सॉफ्ट रहते हैं। तो पलटते टाइम अच्छे से पलटिएगा, टूटने बिल्कुल भी नहीं चाहिए। और ये बहुत ही अच्छे बनते हैं, सॉफ्ट सॉफ्ट और ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही अच्छे बनते हैं। तो अप्पे पैन अप्पे बना रहे हैं हम, आप इसकी जगह आप जैसे चीले भी बना सकते हो इसके, तो अप्पे भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं। यदि आपके पास अप्पे पैन ना हो तो चीले भी बन जाते हैं इसके। तो हम अप्पे पैन बना रहे हैं तो क्या कर रहे हैं, एक साइड हमने सेक लिया है और दोबारा से ऑयल लगा दे रहे हैं। ऑयल मैंने ऑलिव ऑयल यूज किया है, आप कौन सा भी खाने वाला ऑयल यूज कर सकते हो। अब मैंने प्लेट से पाँच मिनट के लिए इसको ढक के स्लो टू मीडियम गैस पे पका लिया है। तो ये अंदर से बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहने चाहिए, इसलिए हमने इसको ढक के पका लेना है। और इसको हम पलट रहे हैं तो देख सकते हो कितने अच्छे लग रहे हैं दिखने में, बहुत ही सुंदर से दिखाई दे रहे हैं। तो थोड़ी देर और इसको पका लेंगे तो, तो ये बिल्कुल अच्छे से पक चुके हैं, देख सकते हो बिल्कुल भी कच्चे नहीं रहे हैं। और ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और अंदर से सॉफ्ट बने हैं, बहुत ही स्पंची से बहुत ही अच्छे बने हैं। तो अब पे हम निकाल लेंगे और दोबारा से हम इस पर ऑयल लगा दे रहे हैं। तो दोबारा से इसमें बैटर डालने वाले हैं। तो ऐसे इस तरीके से आप पूरे अप्पे बना लीजिए, बहुत ही easy से बन जाते हैं और आपके बचे हुए चावल का बहुत ही टेस्टी सा नाश्ता बन के रेडी हो जाता है।
कोई नहीं बताएगा कि बचे हुए चावल से आपने ये अप्पे बना के रेडी किए हैं। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, यकीन मानिए। और आप सुबह सुबह मॉर्निंग में जल्दबाजी में ये बना सकते हो। बच्चों को टिफ़िन देने में देर हो जाए तो आप इस तरह से कर सकते हो, झटपट से बन भी जाते हैं, ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। तो ये दूसरी बार मैंने डाला है, वो भी हमारा बन के रेडी हो गया है। तो पूरे अप्पे आप इस तरीके से बना सकते हो, बहुत ही easy से बन जाते हैं, ज़्यादा टाइम बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो ये मैंने सर्व कर दिया एक प्लेट में। तो मैं इनको सर्व कर रही हूँ सॉस के साथ। यदि आपके पास हो चटनी हो, जैसे हरे धनिया की चटनी हो, नारियल की चटनी हो, टमाटो चटनी, जो आपको पसंद हो उस चटनी के साथ खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी ये बनते हैं। तो मैंने सॉस के साथ सर्व किए हैं। मैं बच्चों को भी आप इनों को टिफ़िन में डाल के भेज सकते हो, बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगे। तो ये हमारे बन के बहुत ही रेडी हो गए हैं, बहुत ही टेस्टी बनाए, देख सकते हो इनमें जैसे हमने सब कुछ डाले हो बिल्कुल अच्छे से नज़र आए हैं। और इसमें वेजिटेबल्स भी आप ऐड कर सकते हो। तो हमारा नाश्ता बनाने का तरीका आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएगा। अच्छा लगा तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye friend.